उन सभी पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न आपके सामने है कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो 12, 18, 21 और 30 से क्या हो, विभाज्य हो। तो देखिए जब भी 12, 18 और 21, 30 से विभाज्य होने वाली छोटी से छोटी संख्या जब भी पूछा जाता है तो वहाँ पे आपको निकालना होता है लसा। क्या निकालना होता है भैया? तो वहाँ पे निकालना होता है आपका लसा। आप लसा निकाल कर निकाल लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। लेकिन हम लोग इसका लसा नहीं निकालेंगे, इसका क्या करेंगे कि 12, 18 और 21 है ना, तो इसमें से नंबर उठाएंगे। 12 है यानी कि 4 से कटना चाहिए और 3 से भी कटना चाहिए। 4 से 3 से क्या होना चाहिए, कटना चाहिए। तो छः एक सात है, इसको देखेंगे 3 से नहीं कटेगा तो ये नहीं होगा हमारा, ठीक है। फिर छः दो आठ एक नौ ये हो सकता है, दो एक तीन ये भी हो सकता है, छः दो आठ एक नौ ये भी हो सकता है। अब बचे तीन ऑप्शन, तीन ऑप्शन के द्वारा अब देखिए यहाँ पे आठ एक नौ, नौ से कटना चाहिए, वो संख्या नौ से क्या होनी चाहिए, कटनी चाहिए। तो देखिए नौ से ये आपका जो है ये वाला नहीं कटेगा, फिर बचा आपका ऑप्शन नंबर दो, इन दोनों में कोई हमारा आंसर होगा। अब देखिए यहाँ पे इक्कीस है तो इक्कीस का मतलब सात से भी कटना चाहिए, तो इसको जैसे कटाइए, जैसे इसको कटाइए तो सात एकम सात और सात आठ छप्पन, यानी कि सर सात से ये संख्या पूरी तरह से क्या हो जा रही है, कट जा रही है। कौन, बारह सौ साठ। तो हमारा आंसर कितना होगा, बारह सौ साठ होगा, ठीक है। और नहीं इसका दूसरा तरीका आप जानते हैं तो दूसरा तरीका जिस तरह से कहा कि लहसुन निकाल लीजिए, लहसुन निकालेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए दूसरा तरीका आपको लहसुन निकाल कर यहाँ पे दे दिया गया है और ये आपके सामने रखा गया है। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी आपका बताया था ना कि ऑप्शन नंबर बी सही है, और देखिए यहाँ पे किया भी है हल आपका, ठीक है। तो आप ऐसे अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से भी हल कर सकते हैं। चलिए अगला देखिए, जो हमको आपको आसान लगे वो तरीका हल कीजिए, दो दो तरीके आपको मिलेंगे। एक छात्र ने एक संख्या को इक्कीस से विभाजित करने के बजाय बारह से विभाजित किया और उसे उत्तर जो है पैंतीस प्राप्त हुआ, तो सही उत्तर क्या है? अब देखिए उससे जो है इक्कीस से विभाजित करने के लिए के बजाय उसने बारह से कर दिया। तो ध्यान रखिए जो ऊपर है वो नीचे हो जाएगा और जो आपका ऊपर है, जो आपका ऊपर है वो नीचे हो जाएगा, जो नीचे है आपका ऊपर हो जाएगा और गुणे कितना हो जाएगा, पैंतीस। इसकी ट्रिक होती है कि इक्कीस से विभाजित करना था लेकिन वो इक्कीस से विभाजित ना करके किससे किया, बारह से, तो बारह को ऊपर रखेंगे, फिर इक्कीस से विभाजित करना था तो इक्कीस को नीचे रखेंगे और गुणे क्या कर देंगे, पैंतीस। जो कहा है कि पैंतीस प्राप्त हुआ है इसको नीचे कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। बस हल कर दीजिए। देखिए तो सर सात का इक्कीस और सात पचे पैंतीस, तीन चौके बारह और चार पचे बीस, यानी कि option number A is the right answer, ठीक है। आया समझ में। अब दूसरा मेथड क्या है तो देख लीजिए, दूसरा मेथड आपके सामने दिया गया है दिया गया है, ये विस्तार वाला है, समझ रहे हैं ना। तो इस तरह आप करेंगे तो आपके एग्जाम में जो है ना काफ़ी ज़्यादा टाइम बचे, टाइम जो है ख़राब होगा, आप आगे सवाल हल नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए ये चीज़ें आपको ध्यान होनी चाहिए, ठीक है ना। चलिए तो देख लीजिएगा, ये आप जानते ही हैं ऐसा। अगला देखिए, अगला क्या है, कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे इतना में जोड़ने पर प्राप्त संख्या तैंतीस से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। अब देखिए एक तरीका है कि आपका दिया है कितना, ये दिया है तेईस, एक, दो दो और आठ दिया है, तो तैंतीस से ये विभाजित होना चाहिए। ये संख्या जो किससे विभाजित होनी चाहिए, तैंतीस से। तैंतीस में आप देखेंगे तो किसका गुणा आएगा, तो सर गुणा आएगा ग्यारह गुणे तीन का, यानी कि तीन से भी कटना चाहिए और ग्यारह से भी कटना चाहिए। तो तीन से कटाइए तो तीन से कटाइए तो देखिए तीन से कटाने वाला सभी को जोड़ते हैं, तो आठ तो दस, दो बारह, एक तेरह, दो तीन सोलह और दो अठारह, यानी तीन से तो सर कट जाएगा। तो तीन से कटाने के लिए ना जोड़ना ना घटाना पड़ेगा, किससे जोड़ना घटाना पड़ेगा, ग्यारह से। तो ग्यारह से जोड़ना घटाना पड़ेगा, तब ग्यारह का भाग कीजिए तो ग्यारह दूना के बाईस, बचा कितना यहाँ पे सर एक, फिर एक ग्यारह कम ग्यारह कट जाएगा, फिर ग्यारह दूना के बाईस सर ये भी कट जाएगा, क्या बचेगा आठ। अब आठ बचेगा तो आठ के आठ में क्या जोड़ेंगे कि ये ग्यारह से कट जाएगा, तो आप कहेंगे सर आठ में तीन जोड़ देंगे ना तो ग्यारह से क्या हो जाएगा, कट जाएगा। इसका मतलब है कि हमारा जो ऑप्शन नंबर ए है वो क्या होगा, राइट आंसर होगा। आ गया समझ में ना आपको? और नहीं दूसरा तरीका आपको करना है तो भाई दूसरा तरीका आपके सामने रहा, और दूसरा तरीका ये है कि आप इस तरह से भाग कीजिए तैंतीस का पहाड़ा अगर आपको याद है तो, और जो शेष बचेगा उस शेष में से इसको क्या कर देंगे, घटा देंगे, बस आपका आंसर आ जाएगा। आया समझ में? हाँ, तो तीन, तो हमारे तरीके से करेंगे आप तो बहुत आसानी तरीके से हल करेंगे और थोड़ी सी भी देर नहीं होगी। तो एक सवाल के दो दो तरीके हैं। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। क्या कह रहा है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो इतना इतना और तीस से पूर्णतः क्या करेगी, विभाजित करेगी। तो देखिए पच्चीस है, तीस है, पैंतीस है, चालीस है और तीस है। तो बड़ी से बड़ी जब भी संख्या आता है ना भाई साहब, बड़ी से बड़ी अगर संख्या आपके सामने पूछ ले तो वहाँ पे मौसा निकाला जाता है। अब मौसा क्या पच्चीस होगा, पैंतीस होगा? नहीं सर, बीस भी नहीं होगा, पंद्रह भी नहीं होगा, कौन सा होगा, पाँच। यानी कि मौसम वही होता है जो पूरी संख्या उससे क्या हो जाती है, कट जाती है। तो पाँच से पूरी ये कटेगी, ये कटेगी, ये कटेगी, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। Option number D is the right answer. तो इसको तो ऐसे ही कर लेंगे आप, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं और देख लीजिए विस्तार भी किया है आपका, मौसम निकाला है, ठीक है ना। हाँ, यहाँ पे अगला देखिए क्या है कि इनमें से कौन सी संख्या आठ से विभाज्य नहीं है। अब देखिए इसमें बताना है कि कौन सी संख्या है जो आठ से विभाज्य नहीं है। भाई साहब यहाँ पे नहीं वाले पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना, नहीं तो गलती करते हैं हम बहुत। अब देखिए आठ से कटने का नियम क्या होता है, तो आठ से कटने का नियम होता है कि अंतिम तीन अंक को भाग करें। किससे? अंतिम तीन अंकों की संख्या में जो है आपको भाग करना है। तो देखिए छः सौ छिहत्तर है, आठ से भाग कीजिए, कट रहा है, तो आप कहेंगे सर आठ अट्ठाईस चौंसठ और आठ चौक बत्तीस, सर नहीं कट रहा है, और नहीं कट रहा है तो इसका मतलब कि यही पूछा है कि आठ से विभाज्य या आठ से भाज्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए ही आ गया। फिर आगे चेक करने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये आठ से नहीं कट रहा है और यही पूछा है कि आठ से भाज्य नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका होगा, ये आठ से कटेगी नहीं। बाकी सब देखिए आठ सौ बत्तीस है, तीन अंक में भाग करेंगे तो कट जाएगा। तीन सौ छत्तीस है, ये भी भाग करेंगे आठ से तो कट जाएगा, पाँच सौ चार है, आठ से भाग करेंगे कट जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इसको। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं और अगला प्रश्न देख लीजिए, विस्तार भी दिया है यहाँ पे, ठीक है ना, सब में भाग किया है तो ये विस्तार में भाग किया है, हम कहें कि अंतिम तीन अंक में भाग कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न है कि इतना से विभाज्य है तो एक्स के संभावित मानों का योग होगा। अब यहाँ पे पूछा है हमसे कि संभावित मान एक्स के क्या क्या हो सकते हैं। तो पहले देखिए जो नंबर दिया है उसको लिखिए दो सात छः, ये है स्टार और ये है आपका एक, ये तीन से विभाज्य है। क्या है? तीन से भाज्य है। तो स्टार के संभावित मान क्या बताना है आपको, स्टार के संभावित मान आपको बताना है, ठीक है। तो कैसे हल करेंगे, अब देखिए जोड़िए इसको, सात दो नौ, नौ छः पंद्रह, ठीक है, सात दो नौ और नौ छः कितना हो जाएगा पंद्रह। अब पंद्रह एक कितना हो गया आपका, तो आप कहेंगे सर सोलह हो गया। कितना हो गया, सोलह हो गया। तो सोलह में क्या जोड़ेंगे कि स्टार की जगह पे कट जाएगा तीन से, तो आप कहेंगे सोलह में सर दो जोड़ेंगे तो अठारह कट जाएगा। मैंने कहा कि ठीक है दो कट जाएगा। तो पहली संख्या दो तो और संभावित तो हो सकता है मान जो रखने पर कट जाएगा, तो बिल्कुल एक ही अंक का रखना है आपको, ठीक है ना। तो दो होगा सर, दो में फिर तीन जोड़ देंगे तो पाँच होगा अगला, पाँच भी रखेंगे तो कट जाएगा। फिर पाँच में तीन जोड़ेंगे सर आठ भी होगा, रखेंगे तो कट जाएगा। अब आठ के बाद से जैसे ही अगला नंबर लेंगे तो आठ तीन ग्यारह होगा, लेकिन दो अंक में नहीं भाई साहब, दो अंकों की संख्या नहीं चाहिए, सिर्फ एक अंक की संख्या चाहिए। इसका मतलब ग्यारह नहीं होगा, हमारा जो आंसर होगा यही होगा आठ पाँच और दो होगा। क्या होगा, आठ पाँच और दो होगा। तो जोड़ दीजिए आठ पाँच तेरह और दो कितना हो गया पंद्रह। अब पंद्रह विकल्प नंबर कौन सा है, डी है, और यही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। समझ में आया है? स्टार के संभावित मान का मतलब कि क्या क्या आप रख सकते हैं अंक में, एक अंक में, ठीक है ना। तो दो रख सकते हैं, पाँच रख सकते हैं, आठ रखेंगे तो ये तीन से हमेशा क्या हो जाएंगी, कट जाएंगी। तो हमारा जो ऑप्शन होगा, इनका योग पूछा है, योग का मतलब जोड़, जोड़ माने आठ पाँच तेरह दो कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। चलिए समझ गए, देख लीजिए विस्तार में किया है, इस तरह से करेंगे, करते रहिएगा आप, ठीक है। हाँ अगला देखिए, अगला है कि एक संख्या प्रणाली में चौदह हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस को एक संख्या से विभाजित करने पर सुरेश को भागफल भागफल तिरासी और शेष तीन प्राप्त होता है, तो भाजक है। अब देखिए भाई साहब, आप इसको हल करेंगे काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन मैं आपको इसको हल कराऊंगा बहुत सॉल्व जल्दी से करेंगे। एक तो कार्य है कि देखिए चौदह है पाँच सौ अट्ठाईस है, इसको कह रहा है कि जब तिरासी से भाग, भागफल जो है तिरासी आ रहा है, एक संख्या से विभाजित करने पर सुरेश को भागफल तो तिरासी मिल रहा है, लेकिन शेषफल क्या मिल रहा है, तीन। तो शेषफल तीन का मतलब कि सर अगर कोई भी संख्या रहती है, अगर शेष बचता है तो शेष को संख्या में से घटा देते हैं तो संख्या पूरा तर, तरीके से क्या हो जाती है, कट जाती है, कट जाती है ना। अरे जैसे मान के चलिए आपको समझाते हैं अच्छे तरीके से, मान के चलिए कि ये नौ है, नौ में शेष बच रहा है तीन, किसी संख्या से डिवाइड कर रहे हैं तो। तो ये तीन को घटा देंगे तो संख्या उससे क्या हो जाएगी, कट जाएगी। तो छः आएगा तो छः उस संख्या से दो तीन छः नहीं कट जाएगा, मान के चलिए वो संख्या दो ही हो, तो जो तीन शेष बच रहा था अगर तीन को घटा देंगे तो दो से नहीं कट जाएगा, तो आप कहेंगे कि हाँ कट जाएगा। तो यही चीज़ें हैं यहाँ पे, यही समझना है आपको, बस आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब कैसे सर, चौदह पाँच सौ अट्ठाईस है, इसमें से शेष जो बच रहा है इसको घटाइए, तो आप घटाएंगे तो जो हो जाएगा मान आपका, ठीक है, जो मान होगा वो आपका। देखिए ये था हमारा प्रश्न, ठीक है, तो इसको हल कर रहे थे। तो यहाँ पे ध्यान दिए दीजिएगा आप थोड़ा सा, क्या कि चौदह और जो था आपका क्या था, चौदह था, उसके बाद से पाँच और अट्ठाईस था, तो इसमें से जैसे ही आप तीन घटाएंगे तो आपका कितना आएगा, पाँच आएगा, दो पाँच चार एक। यहीं से आपका सवाल जो होता है सॉल्व होता है। अब देखिए पच्चीस है तो वो संख्या पच्चीस से कटनी कटने वाली ही भाज्यता इससे होगी, ठीक है ना। तो जिस संख्या से आप भाग करेंगे वो संख्या पच्चीस को कटा देगी, तो पच्चीस से कटने वाली कौन सी संख्या है, तो आप देखेंगे सर एक सौ पैंसठ है नहीं है, ये भी पंचानवे नहीं है, पचासी नहीं है, एक सौ पचहत्तर, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब आप कहें सोच में पड़ गए होंगे कि सर इतना आसानी तरीके से आपने इसे कैसे कर लिया। हाँ भाई आप भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्या है कि लास्ट का पच्चीस है, जैसे ही तीन घटाए तो संख्या उससे कट जानी चाहिए, इसका मतलब पच्चीस और पच्चीस के गुणनफल में कौन सा है, तो पच्चीस तीन पचहत्तर, लास्ट का अंतिम दो अंक देखिए बस, इसमें ये नहीं कटेगा, इसमें भी नहीं कटेगा, इसका मतलब ऑप्शन नंबर किसमें कटेगा, डी में कटेगा, और यही आपका राइट और सटीक आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, देख लीजिए आप इसका विस्तार देख सकते हैं कैसे इसने हल किया है भाई साहब। तो ऐसे हल करेंगे तो आप जो है एग्जाम लायक नहीं है, ठीक है। हाँ तो ध्यान रखिएगा। अगला है कि वह सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे दो हज़ार यानी दो हज़ार माने बीस हज़ार में जोड़ने पर उनका योग बारह, पंद्रह और पच्चीस से क्या हो, विभाज्य हो। तो देखिए बारह, पंद्रह और पच्चीस से क्या होना चाहिए, विभाज्य होना चाहिए। तो बारह से भी विभाज्य हो, पंद्रह से भी विभाज्य हो और किससे विभाज्य हो, पच्चीस से विभाज्य हो। तो इसको कैसे हल करना है, तो इसको आप देखिए बारह से मतलब कि तीन से कटना चाहिए, तो अंतिम तीन अंक में जोड़ना है ना, तो एक सौ अस्सी है, तो जैसे एक सौ अस्सी जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी जोड़ते हैं आप, तो ये देखिए क्या ये जो है चार से कट जाएगा, बिल्कुल चार से कट जाएगा। क्या तीन से कट जाएगा, आप कहेंगे सर आठ एक नौ तीन से भी कट रहा है, बिल्कुल सही। क्या ये सर पच्चीस से कटेगा, तो आप कहेंगे सर पच्चीस से ये नहीं कटेगा, अस्सी है ना तो पच्चीस से नहीं कटेगा अंतिम अंक, ठीक है, इसका मतलब ये नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा नहीं होगा, ये नहीं हो सकता। एक सौ पचास को देखेंगे तो क्या बारह में चार आ रहा है तो तीन सौ को बारह कटेगा, आप कहेंगे कि नहीं कटेगा सर चार से। दो सौ है तो दो सौ देखिए सबसे कटेगा, पच्चीस से भी कटेगा, पंद्रह से भी कटेगा, कटेगा ना, पच्चीस से भी कटेगा, पंद्रह से भी कटेगा, तीन सौ का बारह, बारह सौ से भी कटेगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा जब दो सौ आप जोड़ेंगे इसमें, किसमें, दो हज़ार में, तो दो सौ जोड़ेंगे तो दो और दो चार हो जाएगा, और चार तीन से क्या कटता है, बारह में तीन है कि नहीं कटता है, नहीं कटता है, इसका मतलब ये भी नहीं होगा। तो हमारा बचा कौन सा, तो सर बचा हमारा ऑप्शन नंबर डी, और यही हमारा क्या होगा, राइट आंसर होगा। सौ जोड़ेंगे तो जैसे ही सौ जोड़ेंगे आप बीस हज़ार में, तो ये संख्या देखिए दो और एक तीन कट जाएगी पूरा, समझ रहे हैं ना। तो इसका मतलब है कि सर हमारा कौन सा जोड़ना पड़ेगा, सौ जोड़ना पड़ेगा, और ये संख्या पूरा तरीके से क्या हो जाएगी, कट जाएगी। और नहीं तो भाई आपका मेथड ये है, ये है, देख रहे हैं ना, हाँ ये है मेथड। अब देखिए यहाँ पे एक हज़ार से बड़ी व छो, सबसे छोटी घन संख्या जो दो चार और छः द्वारा क्या हो, विभाज्य है। देखिए दो चार और छः द्वारा विभाज्य है और वो घन चाहिए, तो ऐसे देखिए इतना सिंपल सा है तो आप इसका लस निकाल सकते हैं ना। अरे सबसे छोटी, तो सबसे छोटी माने लस और घन माने घन कर दीजिए उसका, तो दो और चार और छः का लस कितना होगा, तो आप कहेंगे सर बारह होगा। बारह का घन कीजिए तो बारह का घन आपको याद होना चाहिए, ये होता है सत्रह सौ अट्ठाईस, और सत्रह सौ अट्ठाईस option number C is the right answer. Option number C क्या होगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। आया समझ में? हाँ, तो बहुत आसानी तरीके से जो है आप इसको हल कर लेंगे। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। क्या कह रहा है इसमें, तो इसमें कह रहा है कि यदि संख्या इतना ग्यारह से विभाज्य है तो एक्स का मान होगा। तो देखिए एक्स है, यही पूछा है, चार चार छः और एक है, ये ग्यारह से विभाज्य है तो एक्स का मान क्या होगा यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करते हैं कि एक एक अंक छोड़कर जोड़ते हैं, तो स्टार चार और उसके बाद से एक हो जाएगा, तो जोड़िए तो स्टार में स्टार हो जाएगा सर, प्लस चार हो जाएगा और प्लस एक हो जाएगा, फिर माइनस करके घटाते हैं और उसके बाद से क्या है, तो जो बचा है छः और चार कितना हो जाएगा, दस। आप घटा दीजिए, तो जैसे ही घटाएंगे इसमें से, इसमें से घटाएंगे तो चार एक पाँच, तो पाँच दस में से पाँच जाएगा तो पाँच बचेगा। इसका मतलब है कि पाँच को हटाने के लिए या ग्यारह से कटाने के लिए तो इसमें छः जोड़िए, तो छः तो जोड़ नहीं सकते आप, पाँच जोड़िए ताकि ये जीरो बन जाए। तो जैसे ही अगर यहाँ पे स्टार की जगह पे अगर पाँच रखते हैं तो पाँच पाँच दस, और दस में से दस जाएगा तो जीरो, और जब भी इनका अंतर जीरो आता है ना तो वो संख्या ग्यारह से क्या हो जाती है, कट जाती है। तो हमारा मान क्या होगा, स्टार की जगह पे पाँच होगा। एक एक अंक छोड़कर जोड़ते हैं और फिर, फिर जो बचा है उसको जोड़कर घटाते हैं। अगर जीरो आता है अच्छा ग्यारह के पहाड़े में आता है तो ग्यारह से क्या हो जाता है, कट जाता है। तो इसका मतलब स्टार की जगह पे अगर पाँच रखेंगे तो पाँच पाँच दस, दस में से दस जाएगा जीरो और आ जाएगा हमारा आंसर। इसका मतलब स्टार की जगह पे क्या होगा, तो सर स्टार की जगह पे पाँच होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, डी आपका राइट आंसर होगा। ठीक, अगला देखिए ग्यारहवां प्रश्न आपके सामने ये रहा। क्या है ग्यारहवां प्रश्न कि कौन सी संख्या नौ द्वारा विभाज्य है। अब बता रहा है कि कौन सी ऐसी संख्या है जो नौ से कट जाएगी। तो नौ से कटने के लिए सभी को जोड़िए, पाँच छः ग्यारह, ग्यारह एक बारह, बारह एक तेरह, तेरह दो पंद्रह, नहीं कटेगा नौ से। आठ नौ सत्रह चार इक्कीस चार पच्चीस पाँच तीस, ये भी नहीं कटेगा।
नौ चार तेरह छः उन्नीस उन्नीस पाँच चौबीस चौबीस तीन सत्ताईस, सर ये कटेगा तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर आगे देखने की ज़रूरत नहीं है, ये नहीं कटेंगे, ठीक है। हाँ तो आगे देखने की आपको ज़रूरत नहीं है। चलिए बात करते हैं अब अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा। तो ये हो गया, देख सकते हैं आप नीचे दिखाया गया है यहाँ पे, ठीक है। अब चलिए इधर बारहवें प्रश्न की बात करें, और बारहवां प्रश्न आपके सामने ये रहा। क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या चार से पूर्णतः विभाजित है। अब चार से कटने वाली पता होना चाहिए विभाज्यता का नियम कि अंतिम दो अंक में भाग करेंगे, अंतिम दो अंक की संख्या में, अंतिम दो अंक की संख्या में छिहत्तर में चार का भाग कीजिए, पूर्णतः विभाजित है पूछा है तो सर ये चौबीस ये तो कट ही जा रहा है, चार एकम चार, चार नौ छत्तीस, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही आपका राइट हो जाएगा, बाकी कोई भी चार से नहीं कटेगा। तो ये तो सिंपल था, ठीक, देख लीजिएगा दिखाया यहाँ पे। अगला है कि किसी प्राकृतिक संख्या को चार पाँच छः तथा सात से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में एक शेष बचता है तो वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है। देखिए प्राकृतिक संख्या इतना है और सबसे छोटी संख्या हमसे पूछा हुआ है, तो आप सिंपल सी बात है इसका लसा निकाल दीजिए, जो शेष एक बच रहा है ना उसको जोड़ दीजिए। तो चार पाँच छः सात ये छोटा सा नंबर है, लसा तो निकाल ही सकते हैं बिल्कुल सर। तो चार पच्चीस बीस, बीस हो गया, चार पच्चीस बीस ये हो गया आपका, और इसमें तीन बच रहा है तो तीन हो जाएगा और इंटू सात हो जाएगा, तो सात के इक्कीस, इक्कीस दूना के बयालीस, तो चार सौ इक्कीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चार सौ इक्कीस, चार सौ बीस होगा, लेकिन आपका एक जोड़ दिया हम डायरेक्ट, ठीक है। और जो शेष बचता है उसको आप जोड़ दीजिए, आपका आंसर हो जाएगा चार सौ इक्कीस। यानी लसा निकाल कर सीधा सीधा क्या करना है आपको, एक शेष जो बच रहा है उसको जोड़ देंगे तो आप इनसे विभाजित करेंगे तो हमेशा शेष एक बचेगा, ठीक। चलिए अगला, सिंपल सा था ये कि निम्नलिखित में से कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जो 105 को विभाजित करने पर शेषफल 9 देती है और एक को विभाजित करने पर शेषफल क्या देती है, 20 देती है। अब इसने पूछा है बड़ी से बड़ी संख्या, तो बड़ी से बड़ी संख्या का मतलब सर मौसा निकाला जाता है। क्या निकाला जाता है, मौसा, यानी कि एच सी एफ निकालते हैं। तो देखिए एच सी एफ कैसे निकलेगा। अब यहाँ पे कहा क्या है सवाल में हमारे, तो सवाल में ये कहा है कि 105 से 9 शेष बचता है, तो 105 में से आप 9 घटा दीजिए, तो 105 में से 9 घटाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, 115 हो जाएगा। पंद्रह में से नौ जाएगा छः, छः होगा ना, छः, और यहाँ पे क्या बचा नौ, यानी कि छियानवे होगा। कितना होगा भाई साहब, छियानवे होगा, हम एक सौ अलगे बोल रहे हैं, ठीक है। कितना होगा, नाइन्टी सिक्स होगा। उसके बाद से एक सौ चौंसठ में से बीस घटाएंगे तो कितना होगा, तो एक सौ चौंसठ में से आप बीस घटा दीजिए, एक सौ आपका कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस। तो छियानवे होगा और एक और एक सौ चौवालीस होगा। इन दोनों का मसा निकाल दीजिए, इन दोनों का क्या निकाल दीजिए, मसा निकाल दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो जैसे आप इन दोनों का आंसर निकालेंगे तो छियानवे का भाग कीजिए एक सौ चौवालीस, तो छियानवे कम छियानवे, चौदह में से छः जाएगा आठ और तेरह में से नौ जाएगा चार, यानी अड़तालीस। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो दोनों का मसा खाली निकालना था, घटाकर बस आपका कहानी यहाँ से क्या होता है, ख़त्म होता है। तो चलिए ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। आगे बढ़ते हैं।
देख लीजिए आपको दिखाया गया है यहाँ पे, ठीक है। अगला देखिए, वो कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जो दो तीन रख कर इतना और इतना को क्रम से विभाजित करती है। फिर वही सवाल, ये आपके लिए सवाल है, ठीक है। दो सौ अंठानवे में से दो घटा दीजिएगा, तीन सौ तेईस में से तीन घटा दीजिएगा, बस आपका आंसर खटाक दे फटाक दे आ जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे। चलिए ये आप करेंगे। अगला देखते हैं, उसी टाइप का सवाल है, ठीक है। अगला देखिए, तो यहाँ पे हल भी कर दिया है आपका, देख लीजिए चौंसठ आ गया है, देख रहे हैं ना। हाँ चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित कौन सी संख्या छः से विभाज्य है? तो देखिए जो छः से विभाज्य है वो दो से भी कटेगी और तीन से भी कटेगी, क्योंकि इसमें गुणा किसका है, दो और तीन का है, तो दोनों से कटना चाहिए। तो दो से देखेंगे तो सर ये तो नहीं होगा। अब देखिए इसमें देखते हैं, पहला ऑप्शन लेते हैं, तो जोड़िए इसको, दो से तो कट ही जाएगा, तीन से देखते हैं तो दो एक तीन तीन छः ये भी कट जाएगा, आठ सात पंद्रह कट जाएगा, यानी कि इसका मतलब पहला ही ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ये दो और तीन दोनों से कटेगा, यानी छः से क्या होगा, विभाज्य है, और वही पूछा है सौ छः से कौन सा संख्या भाज्य है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, देख सकते हैं यहाँ पे कितना विस्तार में हल किया है ये भाई साहब, कि इतना के लिए संख्या दी गई विकल्प में से अनुपस्थित अंक एक से चुने ताकि संख्या छः से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। तो छः से पूर्णतः विभाज्य का मतलब फिर वही दो और तीन से कटना चाहिए। तो देखिए इसका अंतिम अंक चार है, दो से तो कट जाएगा, बचा क्या तीन, तीन से देखिए तो नौ नौ कट जाएगा तीन से बिल्कुल, आठ सात पंद्रह भी कट जाएगा तीन से। देखिए ये नौ था, आठ था, सात था, स्टार था और पाँच था और चार था, नौ कट जाएगा, आठ सात पंद्रह भी कट जाएगा, पाँच छः नौ भी कट जाएगा। तो स्टार की जगह पे क्या होगा, एक तो जीरो होगा, फिर और क्या हो सकता है, तीन भी हो सकता है, और क्या हो सकता है, छः भी हो सकता है, और क्या हो सकता है, नौ भी हो सकता है। तो देखिए कौन सा विकल्प है, जीरो तीन छः और नौ में से कौन सा है, तो आप कहेंगे सर तीन है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हाँ तो इस तरह से इसको भी हल आपने आसानी से कर लिया, ठीक है। तो, तो option number third is the right answer. अगला देखते हैं, और अगला है आपके सामने अठारहवां प्रश्न क्या है कि बारह सौ पैंसठ में से क्या घटाया जाए कि प्राप्त संख्या उनतीस से पूर्णतः विभाजित हो जाए। भाई साहब देखिए, एक तो सवाल ऐसे भी दे देते हैं हमारे एग्जाम में कि हमको मजबूरी होता है वहाँ पे भाग देना, ठीक है, इसमें हम कोई तरीका नहीं लगा सकते। तो सीधा सीधा क्या करना है आपको, उनतीस से इसमें भाग कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। और देखिए कितना आएगा, तो आपका आंसर आएगा भाई साहब यहाँ पे कितना, अठारह। अठारह घटाने पर उनतीस से क्या हो जाएगी, वो संख्या कट जाएगी, भाग दे लीजिएगा, ठीक है। हाँ, जो आपके लिए ज़रूरी है मेथड वो ज़रूर बताएंगे हम, ठीक है ना। निम्नलिखित में से कौन सी संख्या ग्यारह सौ अड़तालीस में से घटाई जानी चाहिए ताकि प्राप्त संख्या इक्कीस से पूरी तरह क्या हो जाए, विभाजित हो सके। अब इक्कीस से विभाजित, देखिए इसमें बताते हैं, इक्कीस से विभाजित होने के लिए या तो आप भाग कर कीजिए और उसको घटाइए, देखिए कट जाएगा, नहीं तो इक्कीस से विभाजित का मतलब कि सर तीन और सात से क्या होना चाहिए, कटना चाहिए। तो ग्यारह चौरासी है, तीन से देखते हैं, जैसे ये पंद्रह आप घटाएंगे तो तीन से कट जाएगा, तो चौदह में से पाँच जाएगा नौ, और सात में से एक जाएगा छः और एक एक। सर ये दोनों कटेंगे लेकिन ये नहीं कटेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। बारह घटाइए तो जब देखिए जब तीन से पंद्रह नहीं कट रहा है तो बारह कटेगा, बिल्कुल नहीं कटेगा। आठ घटाइए यहाँ पे, तो जैसे ही अब आप आठ घटाते हैं तो इतना में से आठ घटाइए तो चौदह में से आठ जाएगा छः और यहाँ पे बचा आपका सात एक एक, तो इसको जोड़िए सात छः तेरह एक चौदह एक पंद्रह, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, एट होगा। इसको घटाने पर संख्या इक्कीस से क्या हो जाएगी, कट जाएगी। आप देख भी लीजिएगा, और देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी भी आया है। और नहीं तो एक तरीका है कि आप भैया भाग दीजिए अगर भाग में तेज़ हैं तो आप, ठीक है ना। हाँ चलिए अगला बात करते हैं। और ये है कि सत्रह सौ उनतालीस में से कम से कम क्या जोड़ा जाए कि यह ग्यारह से पूर्णतः विभाजित हो जाए। अब इसको तो भाग करना पड़ेगा, भाग कर लीजिए, सिंपल सा है। तो ग्यारह एकम ग्यारह, तिरसठ बचा, ग्यारह पचे पचपन हो जाएगा, आठ नवासी बचा, ग्यारह आठ अट्ठासी बचा, एक घटा दीजिए, ख़त्म आपका कहानी, ठीक है। भाग आ गया, हो गया, एक होगा, ये सॉरी यहाँ पे गलती हो गया थोड़ा सा, ठीक है, एक नहीं आपका दस होगा, ठीक है ना। हाँ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, भाग में गलती हो गई हमसे, सॉरी उसके लिए। तो यहाँ पे भाग कर लेंगे, देखिए भाग किया है तो यहाँ पे एक बचा है और ये पूछा है कि ग्यारह से कटने वाली चाहिए ना, तो ठीक है एक तो बचा था हमारा, सही भाग था, लेकिन उसको घटाना पड़ेगा किस में से, तो ग्यारह में से, ग्यारह में से घटाएंगे दस, अगर दस घटाते हैं तो संख्या ग्यारह से क्या हो जाएगी, विभाजित हो जाएगी, आप याद रखेंगे, ठीक। चलिए एक इस प्रश्न की बात करते हैं। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसको इतना इतना जोड़ने पर वह इतना से पूर्णतः क्या हो जाती है, विभाजित हो जाती है, ठीक है। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसको इतना में जोड़ने पर इतना से क्या हो जाती है, विभाजित हो जाती है। तो देखिए छोटी से छोटी लसा निकाल लीजिए, तो चार पाँच और चार का लसा निकालेंगे तो कितना आएगा, तो आप कहेंगे सर चार पचे छः पचे तीस, तीस दूना के साठ आएगा। इसका लसा कितना आएगा, साठ आएगा। और कह रहा है कि वह छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसको इतना से जोड़ने पर, ठीक है, चौदह सौ छप्पन में जोड़ने पर इतना से क्या हो जाना चाहिए, विभाजित। तो देखिए चौदह सौ छप्पन है, क्या आप छः जोड़ेंगे तो वो छः से विभाजित हो जाएगा, छः से पाँच से विभाजित हो जाएगा। तो पाँच वाला लेते हैं, इसमें कौन सा पकड़ते हैं, पाँच वाला। तो जैसे ही छः जोड़ेंगे तो छः छः बारह, पाँच से नहीं कटेगा। इकसठ जोड़े तो ये भी नहीं कटेगा। चौवालीस जोड़े तो ये कट जाएगा। देखिए चौवालीस जोड़ेंगे तो छः चार दस का जीरो और पाँच चार नौ एक दस का जीरो, चार और एक चौदह सौ हो रहा है, यानी कट जाएगा ये। चार से छः से कट जाएगा, ये छः से कटेगा। तो आप देखिए छः से जैसे देखेंगे तो चार एक पाँच, सर ये छः से नहीं कटेगा, तो इसका मतलब चौवालीस भी नहीं होगा। क्या सोलह होगा, सोलह जोड़ दीजिए। सॉरी यहाँ पे जो है आप देखे थे तो कितना जोड़े थे भाई साहब, तो इसमें जो हम लोग जोड़े थे आपका क्या जोड़े थे, चौवालीस। तो जैसे ही चौवालीस जोड़े थे, देखिए चौदह सौ छप्पन में चौवालीस आप जोड़ेंगे, छः चार दस का जीरो, पाँच चार नौ एक दस का जीरो, चार एक कितना हो जाएगा पाँच, ये कट रहा है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, सी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। हमने गलत जोड़ दिया था वहाँ पे। तो देख लीजिए यहाँ पे विस्तार किया है, लहसुन निकाल के भाग करके आप ऐसे करेंगे तो आएगा, तो आपका आंसर कितना होगा चौवालीस, ठीक है। तो आप हमारे तरीके से कीजिए, आसानी से आएगा।
तीन का पावर दस सात से विभाजित किया जाए तो शेष क्या होगा? अब देखिए, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सवाल है। अब कैसे हल करते हैं, देखिए हमारा तरीका। तीन के पावर दस आप करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन अगर आप तीन के पावर, अगर आपसे कहें कि सर तीन का पावर पाँच गुणे तीन का पावर अगर पाँच करेंगे तो क्या टाइम लगेगा आपको, तो आप कहेंगे कि नहीं लगेगा। बस यही इसका ट्रिक है। क्या भाग कीजिए। अब देखिए सात के पावर पाँच का मतलब तीन सौ तैंतालीस होता है, और जैसे ही सात से भाग करेंगे तो शेषफल आएगा कितना, सात सात चौक अट्ठाईस, चौदह में सात जाएगा पाँच तिरपन, और उसके बाद से सात सात सत्ते उनचास, तेरह में से नौ जाएगा कितना बचेगा, तो भाग कीजिएगा दो सौ <clears throat> सॉरी कितना आएगा दो सौ तैंतालीस, तीन का क्यूब करेंगे तो कितना आएगा, तो आपका तीन सौ तैंतालीस नहीं आएगा, दो सौ तैंतालीस आएगा। सात से भाग कीजिए तो आपका शेषफल पाँच आएगा। अब पाँच कितना बार आएगा, तो सर एक बार यहाँ पाँच आएगा, ठीक है, एक बार यहाँ पाँच आएगा और गुणे यहाँ पाँच आएगा, तो पाँच पच्चीस कितना हो जाएगा पच्चीस। अब पच्चीस को आप सात से आसानी से भाग दे सकते हैं, तो सात सातरी का इक्कीस बचेगा सर चार हमारा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। आया समझ में? एक बार क्या करना है, तीन का पावर पाँच, तीन का पावर पाँच, तो तीन का पावर दस हो जाएगा ये, तो तीन का पावर पाँच का मतलब दो सौ तैंतालीस और तीन का पावर पाँच का मतलब दो सौ तैंतालीस, दो बार होगा। तो एक बार कीजिए तो सात से भाग करेंगे तो शेषफल पाँच बचेगा, तो एक बार पाँच बचेगा तो दूसरा बार भी क्या बचेगा? पाँच, तो पाँच पचे कितना हो जाएगा? पच्चीस, और पच्चीस को फिर सात से डिवाइड कीजिए तो सातरी का इक्कीस, अब शेषफल क्या बचेगा? चार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और नहीं तो ये दिया है कि भाई पूरा वर्ग कीजिए और हल कीजिए इसको, ठीक है ना, पूरा वर्ग कीजिए और क्या कीजिए, हल कीजिए इसको, यही तरीका है। अगला देखिए, ये तो सिंपल सा है कि निम्नलिखित कौन संख्या बारह से विभाज्य है। बारह से विभाज्य है का मतलब कि सर तीन से और चार से कटना चाहिए, तो चार से सभी कट जाएंगे, तीन से देखते हैं तो दो एक तीन, चार सात, तीन दस, नौ उन्नीस, ये नहीं कटेगा। छः तीन नौ, नौ चार तेरह, एक चौदह और दो सोलह, ये भी नहीं कटेगा। सात तीन दस, चार चौदह, एक पंद्रह, दो सत्रह, ये भी नहीं कटेगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, डी होगा। देख लीजिए आठ तीन ग्यारह, चार पंद्रह, एक सोलह, दो अठारह, यानी तीन से कट रहा है, चार से भी कटेगा। ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या होगा आपका, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। देख लीजिए बड़ा तामझाम किया है ये। अगला देखिए, निम्न कौन सी संख्या नौ से विभाज्य है, तो आपको पता है ये आप हल करेंगे, ठीक है। नौ से विभाज्य का मतलब कि सभी को जोड़िए और नौ के पहाड़े में आता है तो वही संख्या आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाकी तो इसका आंसर दे दिया है यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है आपका। अगला देखिए इसको, और अंतिम प्रश्न यह है कि थ्री एक्स का square x four x minus पाँच द्वारा पूर्णतः विभाज्य हो तो ए का मान कितना होगा। तो सीधा सीधा एक्स बराबर क्या रख दीजिए पाँच, एक्स माइनस पाँच बराबर जीरो रखे तो एक्स बराबर क्या होगा पाँच, पाँच रख दीजिए इसमें आपका मान क्या हो जाएगा, आ जाएगा।
तो पाँच रखिए एक्स बराबर, तो जहाँ जहाँ है वहाँ पाँच रखना सर। यहाँ पे तो देखिए थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस ए एक्स प्लस फोर, इसके बराबर आपको जीरो मिलेगा। तो यहाँ पे रखेंगे तो ये हो जाएगा तीन गुणे पाँच, एक एक्स की जगह पे पाँच, तो पाँच का दो बार पाँच पचे पच्चीस और प्लस ए गुणे पाँच और माइनस माइनस है ना आपका, ये प्लस है, ए प्लस है ना, प्लस चार है, तो चार रखिए यहाँ पे, तो चार हो गया। तो पच्चीस ते कितना हो जाएगा पचहत्तर और प्लस ए में पाँच से गुणे करेंगे तो पाँच है और प्लस चार बराबर जीरो। तो इसको हल कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो पच्चीस पचहत्तर हो गया, पचहत्तर चार कितना हो जाएगा उनासी, तो उनासी बटा उनासी बटा कितना हो जाएगा, नीचे आपका पाँच है और माइनस में होगा क्योंकि ये प्लस है तो उधर जाकर क्या हो जाएगा जीरो के इधर माइनस हो जाएगा, यानी कि माइनस का उनासी बटे पाँच में भाग कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो आप कहेंगे सर माइनस का पाँच एकम पाँच, ठीक है, उनासी था, सात और नौ, पाँच एकम पाँच दो उनतीस बचा और पाँच पच्चीस पच्चीस और उसके बाद से चार पाँच आठ चालीस, यानी कि माइनस का पंद्रह दशमलव आठ। तो पंद्रह दशमलव आठ कौन सा ऑप्शन है आपका, पंद्रह दशमलव आठ, तो आपका ऑप्शन नंबर सी है, यानी यही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। तो मुझे आशा है कि ये पच्चीस क्वेश्चन आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे और ये पहला टाइप का प्रश्न आपका था, ठीक है ना। तो ध्यान रखेंगे इसको। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।